News 18 इंडिया जो आजाद उम्मीद्वार के तोर पर चुनावी मैदान में है उन में से 12 ने जीत दर्ज कर ली है वह अगर बात नवाज शरीफ की करते हैं उनकी पार्टी PMLN के 14 सीटों पर और बिलावल भुट्टों की पार्टी PPP को 9 सीटों पर जीत मिली है अभी भी काउंटिंग जारी है कल वोटिंग पूरी होने के बाद जैसे ही रोजान सामने आने शुरू हुए उन रोजानों से तस्वीर ये निकल कर सामने आने लगे कि इमरान खान की तरफ जो है जुकाव दिखाई दे रहा है इमरान खान आगे बढ़ते हुए इस रेस में दिखाई दे रहा है आजाद उम्मीद्वार के तौर पर इस चुनाव में उत्रे थे और देखिए हम आपको टेली भी दिखा रहे हैं मारान समर्थक जो बारा पर और नवाज जो पीमेलन है उनकी पार्टी वो 14 पर बिलावल भ माकिस्तान के अंदर लौगी सेना ये सोची नहीं पाई थी वंतोर तो सोच रही थी कि धुमन ॉः की जो नीथी वो काFी कामयाम है उस्ने सोचा था कि सारे बड़े लीडर्स जेल में हैं इम्रान खान जेल में हैं इम्रान खान की पार्टी का सिंबल भल बैट यह ता वह क कोई लगा सकता उनकी तस्वीर भी नहीं लगा सकती लेकिन उसके बाद भी जबदस मैनेजमेंट ललकों ने किया और अब जिस तरह से नतीजे सामने आ रहे हैं उससे एक सवाल उच रहा है और सवाल ये है कि इमरान खान पर इतनी सारी पाबंदिया होने के बावजूद उनके समठ्थक आकर चुनाओं में जीत के जंडे गाड कैसे रहे हैं क्योंकि इमरान को जेल से निकलने दिया नहीं गया इमरान की पार्टी पीटी आई की नेताओं को जेल में डाल दिया गया वो रेलिया नहीं कर पाए पीटी आई की सिंबल पर चुनाओं में बैन लगा दिया गया अब PTI के नेता निर्दली उम्मिद्वार के तौर पर मैदान में उत्रे लेकिन उन्हें भी रेलिया करने पर तितर बितर कर दिया जाता था इसलिए सवाल ये है कि इन सब के बावजून इतनी पाबंदियों के बावजून भी कैसे इमरान खान के समर्थन वाली जो पार्टी है जो समर्थक है तमाम इमरान खान की पार्टी से तालुक रखने वाले वो कैसे आगे निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं पाकिस्तान के ये नतीजे इसलिए चौकाने वाले हैं क्योंकि अब तक पाकिस्तान में नहीं हुआ कि जब सेना अगर समर्थन ना करे तो वाँ सरकार बन जा लेकिन अब ऐसा होता दिख रहा है सेना जिनको पसंद नहीं कर रही है वो तक आगे बढ़ रहा है कुछ ग्राफि कर पाए प्रचार पर पूरी तरीके से उनके रोक थी और सिंबल पर तक जो है वो बैन लगा हुआ था तो ये सारे रहे फैक्टर्स बावजूद इसके इम्रान के समर्थक आगे बढ़ रहे हैं और कमर अगर को आपने सुना वो यही बात कर रहे हैं कि ये सेना के लिए एक पक्ष में होते दिख रहे हैं और इम्रान के समर्थक जो आजाद उम्मीद्वार के तौर पर चुनाओं में उत्रे हैं उन्होंने अब तक के घोशित नतीजों में बढ़ध बना रखी है लेकिन फिर भी आपको बता दें कि शरीफ परिवार ने जो अपनी सीटे थी उन पर यहाँ पर जरूर दर्ज कर पार्टी बले पीछे चल रही हो हलाकि अभी भी आपको बता दे कि एक के बाद एक जो नतीजे सामने आते जा रहे हैं वो पहले वाले से जादा चौकाने वाले हैं अब आपको यह बता दे कि नवाज शरीफ और उनकी बेटी मर्यम नवाज चनाम जीत चुके हैं यह जानक प्रश्ण चिन भी है कि आखर इमरान समर्थक इतना आगे कैसे निकल गए देरी करने का आरो पीटिया के नहता लगा रहे हैं क्योंकि यह नतीजे देर रात या आज सुभा तक आ जाने चाहिए थे लेकिन यह देरी धांदली की ओर इशारा कर रही है जाने रही है